Hello students, welcome to Gangs of Toppers. आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला बच्चों। आज के इस क्लास में हम लोग Equations of Motion, ये जो हमारा टॉपिक है, इसे कवर करेंगे। तो आपको पता है कि Equations of Motion में हमारा तीन फॉर्मूला होता है। पहला फॉर्मूला होता है v equal to u plus at, okay, और दूसरा फॉर्मूला हमारा होता है s equal to ut plus half at square, और तीसरा जो फॉर्मूला होता है हमारा that is v square equal to u square plus two a s. तो बच्चों पहले हम लोग समझते हैं कि यहाँ पे v stands for what, okay, v equal to what, v equal to what, v equal to final velocity, and u stands for initial velocity, u stands for what, initial velocity, and a हमारा यहाँ पे stands for होता है, a stands for acceleration due to gravity, क्या बोल देंगे, acceleration, ठीक है। और लास्ट हमारा s, s, ये जो s है, s stands for that is displacement, क्या बोलेंगे, displacement। बच्चों अगर हम जब बात करें Equations of Motion means motion की बात करें तो इस केस में हमारा जो Equation of Motion है ये ऑलवेज स्ट्रेट लाइन मींस हमारा ये जो फॉर्मूला लगता है ऑलवेज लगता है हमारा वन डायमेंशनल मोशन के लिए। किसके लिए लगता है, वन डायमेंशनल मोशन, या बोल सकते हैं हम लोग लीनियर मोशन के लिए, ओके बच्चों। जैसे कि एग्जांपल अगर हम लोग यहाँ पे लेते हैं बच्चों, एप्पल का एग्जांपल लेते हैं, तो इस केस में हमारा एप्पल है, ये अगर इसका मूवमेंट हम लोग यहाँ से मूवमेंट नीचे करवाए, ठीक है, तो ये आपका देख सकते हैं लीनियर मूवमेंट हो रहा है ना, ये इसका मूवमेंट क्या हो, अपवर्ड मूवमेंट टू डाउनवर्ड मूवमेंट हो रहा है, upward movement to downward movement, okay. अब ये आपका हमेशा लीनियर वन डायमेंशन मींस एक डायरेक्शन में इसका मूवमेंट हो रहा है, देख सकते हैं इसका एक डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, ओके। अब सिमिलरली अगर इसी object को हम लोग क्या कर सकते हैं, इस object को हम लोग कंसीडर कर सकते हैं in respect of upward movement है, और ये जो अपवर्ड मूवमेंट होगा डेट इज यहाँ पे देखिए, ये जो अपवर्ड मूवमेंट हो रहा है ना, यहाँ पे अगर ऊपर फेंकने चाहेंगे हम लोग तो देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर आ गया ना object. तो इसका हमारा जो अपवर्ड, ये जो object है ये दो, दो तरह से मूव कर सकता है। एक हमारा हो सकता है डाउनवर्ड मूवमेंट के लिए, देखिए डाउनवर्ड मूवमेंट हो गया, एक अगर हमारा क्या हो सकता है अपवर्ड मूवमेंट के लिए, ठीक है। और इसका जो मोशन हो रहा है वो हमारा किस डायरेक्शन हो रहा है, that is in one dimension में हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे देखिए that is, uh, upward motion और upward movement and downward movement है। अब हमारा दूसरा टॉपिक पढ़ते हैं कि अगर मान लेते हैं कि object हमारा, ये जो object है, इस ये जो object था, तो अगर हम यहाँ पे एक टॉपिक लिखते हैं दैट इज अपवर्ड मूवमेंट में, ठीक है, ठीक है, अपवर्ड मूवमेंट में क्या हो रहा है, तो अब बच्चों आप यहाँ पे देख सकते हैं अपवर्ड मूवमेंट में क्या हो रहा है। अगर मान लेते हैं कि ये object है, इस object को हम लोग अपवर्ड ऊपर फेंक रहे हैं, तो ठीक है, जब ऊपर फेंक रहे थे, इस object को हम लोग ऊपर फेंक रहे थे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चे, यहाँ पे क्या हो रहा था कि हमारा यहाँ पे कोई वैल्यू हो रहा है, ठीक है। जैसे मान ले कि यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल लिए था ना, एक, एक object हमारे यहाँ पे था, ये जो बॉल था, इस object को हम लोग यहाँ से पुश करके, ठीक है, ऊपर भेजे, ठीक है, यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे, यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है, इस केस में हमारा जो इनिशियल velocity होगा that must be greater than zero, ठीक है। यहाँ पे बात है जब हम लोग यहाँ पे, यहाँ तो आपको लगेगा रेस्ट में, जब ये जो बिफोर रेस्ट है इसको जो मोशन प्रोवाइड करा रहे हैं, कुछ फोर्स देके प्रोवाइड में से इसके पास कुछ velocity है तभी ये मूव कर रहा है ऊपर, इसलिए यहाँ पे जो हमारा जो इनिशियल velocity होगा that must be greater than zero. और जब final velocity, हम लोग यहाँ पे एग्जांपल में देख सकते हैं, ये object हमारा ऊपर आ रहा था ना, object ऊपर अगर आ गया तब यहाँ पे हो सकता है कि इसका जो वैल्यू होगा हमेशा क्या हो जाएगा, एक ऐसा पॉइंट आएगा that is v equal to हमारा जो final velocity होगा that v equal to क्या हो जाएगा बच्चों, that is v equal to zero हो जाएगा। ओके, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं अपवर्ड मोमेंट जो final velocity होता है that is equal to zero और initial velocity होगा that is greater than zero, greater than zero होगा। ठीक, जो हमारे यहाँ पे जो initial velocity होगा that is greater than zero होगा। ओके, और जो final velocity होगा बच्चों वो हमारा क्या हो जाएगा that is v equal to zero होगा। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं that is speed of ball at top, और यह हमारा क्या होगा that is speed of ball at down. Okay, तो ये आपका निकल गया ना speed of ball at upward movement अगर होता है तो speed of ball at down हमारा क्या होगा, initial velocity, that is initial velocity हमारा क्या होगा that is u is greater than zero. और जो final velocity होगा that is speed of ball at top क्या होगा that is v equal to zero. अब इ-, ये इसी मोशन को हम लोग क्या कर सकते हैं, डाउनवर्ड मूवमेंट ले लेते हैं। इस मोशन को हम लोग क्या करते हैं, डाउनवर्ड मूवमेंट ले लेते हैं। ओके, इस मोशन को जब हम लोग डाउनवर्ड मूवमेंट लेते हैं तो हम लोग यहाँ पे अगेन हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे लिखेंगे हम लोग डाउनवर्ड मूवमेंट। यहाँ क्या लिखने वाले हैं, डाउनवर्ड मूवमेंट। ओके बच्चों, तो जो डाउनवर्ड मूवमेंट में हमारा object क्या था, ऊपर से हम लोग यही object था, ऊपर से हम लोग नीचे फेंक रहे हैं। तो बच्चों अब देखिए यहाँ पे इस object को ध्यान से देखिएगा, इस object को हम लोग यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हम लोग कोई मोशन, यहाँ पे कोई velocity प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं हम लोग। यहाँ का velocity जो हमारा initial velocity का वो जीरो होगा देखिए, और आते आते हमारा क्या होगा, final velocity मैक्सिमम हो जाता है। यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा डेट इज जब हमारा डाउनवर्ड मूवमेंट हो रहा था, जब हमारा मोशन ऊपर से नीचे हो रहा है, डेट इज डाउनवर्ड मूवमेंट हो रहा है, तो यहाँ पे u का velocity क्या होगा, that is equal to means यहाँ पे initial velocity क्या होगा, डेट इज जीरो हो जाएगा। इसको बोलेंगे that is speed of ball, क्या बोलेंगे, speed of ball, speed of ball at top. ठीक है, इस केस में हमारा क्या होगा, velocity क्या डी जीरो हो जाएगा। पर जैसे जमीन, ये हमारा अगर ये जमीन है हमारा डेट इज ग्राउंड है, तो इस जस्ट बिफोर जिस ग्राउंड हमारा जो velocity v, जो final velocity होगा that is greater than zero होगा। ओके बच्चों, that is greater than zero. यहाँ आपको लिखना पड़ेगा that is speed of ball, speed of ball at top bottom, ठीक है, ये एट द बॉटम। जिस केस में हमारा क्या है, v is greater than zero. तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, कंपैरिजन कर सकते हैं कि डाउनवर्ड, डाउनवर्ड जो मूवमेंट हो रहा था तो initial velocity हमारा u is greater than zero था और final velocity v is equal to zero था। जब, जब रिवर्स प्रोसेस हुआ तो u is equal to zero होगा और final velocity is greater than zero हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि डाउनवर्ड मूवमेंट कंसिडर करें या अपवर्ड मूवमेंट कंसिडर करें, हमारा जो मोशन हो रहा है object का in only in one direction consider हो रहा है। ओके, अब देखिए बच्चों, अब हम लोग यहाँ पे क्या देखिए, मान लेते हैं इस object को, मान लीजिए डाउनवर्ड मूवमेंट को देखें, ठीक है, या अपवर्ड मूवमेंट को ही देख रहे थे हम लोग। जब डाउनवर्ड मूवमेंट को देखें हम लोग, तो डाउनवर्ड मूवमेंट में हम लोग देखिए यहाँ पे इनिशियल velocity था ना इसका, तो ये हमारा एक वैल्यू पहला पॉइंट हो जाता है, हमारे पास एक इनिशियल velocity आता है। क्या आता है? इनिशियल velocity, ओके, जिसका हम लोग मान रहे थे u, जिसको हम लोग मान रहे हैं u। तो इनिशियल velocity क्या बोलते हैं? u। टाइम दिया हुआ था आपके पास, मान लेते हैं यहाँ पे टाइम एक सेकंड में हमारा object नीचे ग्राउंड में गिर गया, ठीक है। अब final velocity आपको मान ले v, final velocity v stands for और final velocity, ठीक है। तो ये मान लीजिए अगर तीन पैरामीटर दिया हुआ है बच्चों, तो अगर इस पैरामीटर के अकॉर्डिंग अगर u दिया हुआ है, ठीक है, v नि-, निकालना आपको, u दिया हुआ है, t दिया हुआ है, acceleration ड्यू टू ग्रेविटी दिया हुआ है, ठीक है, तो हम आराम से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, final velocity v निकाल सकते हैं। तो इस केस में आराम से सॉल्व कर सकते हैं ना। अरे अब देखो एक वर्ड आता है, जैसे हम लोग पहला अगर इक्वेशन को कंसिडर करें, यहाँ पे पहला इक्वेशन का हमारा यहाँ इक्वेशन क्या बनता है, v equal to क्या होता है, that is u plus a t होता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों, हमारा अगर final velocity आपको निकालने बोल दे इस क्वेश्चन में, ये फाइंड द final velocity, तो आपको इस पहला इक्वेशन को यूज करेंगे। पहला इक्वेशन क्या होता है, v equal to u plus a t होता है। इस केस में आपको u पता है, इस केस में टाइम पता है एक सेकंड, और a यहाँ पे a क्या होता है, that is rate of increase of velocity, क्या होता है, a equal to होता है that is acceleration, को a को क्या बोलते हैं, acceleration बोलते हैं, ठीक है। और इसका acceleration का मतलब होता है that is rate of change in velocity, और रेट ऑफ चेंज बोलो या तो rate of increase in velocity, क्या बोलते हैं, इंक्रीज इन velocity. अब देखिए मान लेते कभी अगर मान लेते इस केस में देखिए जब डाउनवर्ड मूवमेंट हो रहा था तो यहाँ पे क्या हो रहा था, velocity हमारा इंक्रीज हो रहा है। कैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं ना बच्चों, ये हमारा स्टार्टिंग velocity जीरो था, final velocity हमारा ग्रेटर देन जीरो हो गया, तो यहाँ पे क्या हुआ, इंक्रीज इन velocity हुआ। जब इंक्रीज इन velocity हुआ तो यहाँ पे हम लोग पॉजिटिव acceleration बोलते हैं। अगर हमारा acceleration पॉजिटिव है तो हम लोग acceleration बोलते हैं। वहीं अगर जस्ट अपोजिट ले लो, जब अपवर्ड मूवमेंट की बात करें ना, जब अपवर्ड मूवमेंट में क्या हो रहा है, यहाँ पे अपवर्ड मूवमेंट में हमारा इनिशियल velocity जो होगा that is greater than zero हो जाएगा, final velocity क्या होगा that is equal to zero होगा। तो यहाँ पे अगेन हमारा इक्वेशन, ये पहला इक्वेशन होता है v equal to u plus a t। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछ देगा कि find the initial velocity, find the initial velocity जब हमारा टाइम t इक्वल टू हमारा एक सेकंड लेता हो। तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं object है, यहाँ पे initial velocity is greater than zero था, पर final velocity हमारा जीरो हो गया, तो यहाँ पे जो acceleration ए का जो वैल्यू होगा दैट इज हम लोग नेगेटिव में आएगा, ठीक है। और जब acceleration हमारा नेगेटिव होता है तो हम लोग इसको बोलते हैं रिटार्डेशन, क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन, रिटार्डेशन। और इसको हम लोग बोल सकते हैं that is rate, rate of, ठीक है, क्या बोलेंगे, rate of decrease in velocity, क्या बोलेंगे, rate of decrease in velocity.
Decrease in velocity. तो जब velocity हमारा डिक्रीज हो, ठीक है, और किस रेट से डिक्रीज हो रहा है उसको कंसिडर करेंगे तो हम लोग ये जो वैल्यू निकलता है उसको बोलते हैं रिटार्डेशन। तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं ए का वैल्यू हमारा यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा, टाइम ऑलरेडी पता रहेगा, तो आराम से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, यू का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पे अपवर्ड मोशन हो गया, डाउनवर्ड मूवमेंट हो गया, ये तो जो ऑब्जेक्ट हम लोग क्या कर सकते हैं with the help of equation number one, that is law of motion का पहला इक्वेशन जो होता है that is v equal to u plus a t, उसके हेल्प के थ्रू हम लोग निकाल सकते हैं। चलिए इसी क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे, दैट इज मान लेते हैं कि अपवर्ड मोशन हो रहा था ऑब्जेक्ट का, ठीक है, जब अपवर्ड मूवमेंट हो रहा था तो इस केस में हमारा यहाँ पे आपको क्वेश्चन दे देगा ऐसे कि मान लेते हैं कि हमारा यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में हमारा मान लेते हैं कि एक सेकंड लिया, ठीक है, मीन्स हमारा टाइम दे दिया। अब पूछ लेगा कितना हमारा डिस्टेंस मतलब एस का कवर कितना हुआ, मीन्स कितना displacement कवर हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे इस केस में हम लोग दूसरा इक्वेशन यूज करेंगे, that is S equal to U T होता है, U T plus half A T square. तो आपको ऑलरेडी यू पता है, टी पता है, acceleration ड्यू टू ग्रेविटी पता है। तो acceleration ड्यू टू ग्रेविटी जिसको बोलते हैं that is rate of increase in velocity, तो ए हमारा यहाँ पे बोल सकते हैं that is plus 9.8 metre per second, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे प्लस और माइनस का चक्कर होता है, ठीक है। जब मोशन देखो, जब ऑब्जेक्ट हमारा ये जो ऑब्जेक्ट है वो अपवर्ड अगर मोशन हो तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये जो ए का वैल्यू हम लोग नेगेटिव लेने वाले हैं, ठीक है। और जब ऑब्जेक्ट का मोशन हमारा डाउनवर्ड मोशन हो तो हमारा क्या करेंगे, पॉजिटिव लेने वाले। तो यहाँ पे अगेंस्ट ग्रेविटी हो, मींस अगेंस्ट ग्रेविटी हो तो ए का वैल्यू हमारा नेगेटिव होगा। अगर टुवर्ड्स ग्रेविटी हो, अगर टुवर्ड्स ग्रेविटी मतलब, अ, ग्रेविटी इसको अट्रैक्ट कर रहा है तो इस केस में acceleration का वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। पर यहाँ जब अपवर्ड मोमेंट होगा तो ए का वैल्यू हमारा नेगेटिव हो जाएगा, और जब डाउनवर्ड मोमेंट होगा तो ए का वैल्यू हमारा क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, with the help of equation number two that is S equal to U T plus half A T square, हम लोग क्या कर सकते हैं, ये जो हमारा बॉल का मोमेंट निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग क्या किए, आराम से निकाल लिए, ठीक है। अब अगला टॉपिक आता है हमारा दैट इज यूनिफॉर्म acceleration देखिए और रिटार्डेशन देख लिए। एक और टॉपिक आता है, जैसे मान लेते हैं कि अगर मान लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन आपको एक और क्वेश्चन दे दें कि acceleration अगर जीरो बोल दिया कि विदाउट acceleration ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, जब acceleration जीरो बोल दिया है तो हम लोग यहाँ पे ऑलरेडी हमारा यहाँ पे क्या है मोशन जो हो वो मोशन हमारा क्या है, दैट इज मोशन हमारा दैट इज नॉट एक्सेलरेटेड है, that is not accelerated. Not accelerated का मतलब होता है कि हमारा जो मोशन है वो कांस्टेंट स्पीड है, हमारा जो मोशन वो क्या है कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, तो यहाँ ये जो स्पीड होगा दैट इज कांस्टेंट हो जाएगा। जब स्पीड कांस्टेंट होता है तो that motion is called unaccelerated motion, that motion is called unaccelerated. तो इस केस में मान लीजिए ऑब्जेक्ट का बोल दिया कि एक ऑब्जेक्ट है, ये जो ऑब्जेक्ट है वो मूव कर रहा है, वो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो कांस्टेंट स्पीड है, और इसका स्पीड मान लो यू बोल दिया, that is u is पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। और टाइम बोल रहा है कि दस सेकंड बाद इसका velocity के मतलब दस सेकंड बाद ये कितना डिस्टेंस कवर करेगा। तो पहले ही बोलते हैं कि इसका जो इनिशियल velocity है वो कितना that is five metre per second है, और इसी स्पीड से वो क्या कर रहा है, object मूव कर रहा है। तो और कितना देर तक मूव किया, टेन सेकंड तक मूव किया। तो आपको यहाँ पर displacement निकालना है या तो डिस्टेंस निकालना है। डी इक्वल टू क्या होता है, आराम से हम लोग पहला मैथ्स का जो फॉर्मूला होता है that is speed equal to क्या होता है, that is speed distance equal to speed into time होता है। तो आराम से you into T करिएगा तो आराम से हमारा फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है, फॉर्मूला बन जाएगा, आराम से हमारा आंसर भी आ जाएगा, ठीक है। तो बच्चों को ध्यान देना है कि आपको motion हमारा क्या एक्सेलरेटेड है, अगर motion एक्सेलरेटेड है तो लॉ ऑफ motion का जो तीन equation होता है उसको यूज करेंगे। अगर motion अनएक्सेलरेटेड है मींस विदाउट हमारा स्पीड हमारा कांस्टेंट हो जाता है, तो हमारा सिंपल सा जो जनरल मैथमेटिक्स हम लोग पढ़े थे that is distance equal to speed into time, उसको यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, displacement निकाल सकते हैं। ओके बच्चों, अब मान लेते हैं क्वेश्चन आपसे पूछ ले, क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मान लेते हैं एक एग्जाम्पल क्वेश्चन देते हैं, आपके पास अगर u equal to zero metre per second, zero metre per second initial velocity आपको दे दिया है और टाइम आपको दे दिया that is one second दे दिया है, ठीक है, और final velocity आपको निकालना है, final velocity आपको निकालना है, और यहाँ पे बोल दिया है कि acceleration that is acceleration a का वैल्यू जो दिया है that is अप्रॉक्स में बोल दिया that is ten metre per second square. तो हम लोग क्या करेंगे, जो पहला equation होता है that is v equal to u plus a t, इसको यूज करेंगे, ठीक है बच्चों। तो आराम से हम लोग we you का वैल्यू निकाल चुके हैं, v का वैल्यू निकाल लेंगे। तो बच्चों यहाँ तक कॉन्सेप्ट आपको मजा आ रहा होगा। अब देखिए हम लोग यहाँ पे एक object देखे थे ना डाउनवर्ड motion, ये जो डाउनवर्ड motion हो रहा है और ये जो एप्पल है, ये एप्पल क्यों नीचे फॉल कर रहा है, ये एप्पल है, ये एप्पल नीचे क्यों फॉल कर रहा है, that is ये क्या हो रहा है, ग्रेविटी इसको पुल कर रही है, ग्रेविटी इसको पुल कर रही है। तो acceleration due to gravity means इसका जो एक्सेलरेटर मींस इंक्रीज इन स्पीड है, इसका जो इंक्रीज इन स्पीड हो रहा है टुवर्ड्स द ग्रेविटी या टुवर्ड्स द सरफेस, ये किसकी वजह से है, that is due to gravitational force, due to gravitational और ड्यू टू ग्रेविटी बोल सकते हैं। ओके बच्चों, अब हम लोग अगला टॉपिक आता है हमारा कि ये रिटार्डेशन का कॉन्सेप्ट तो ऑलरेडी बता दिए कि अगर हमारा object अपवर्ड मूवमेंट हो रहा है, अपवर्ड मूवमेंट होगा तो रिटार्डेशन होगा, डाउनवर्ड मूवमेंट होगा तो acceleration हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अब देखिए हम लोग को आपको ध्यान देना पड़ेगा कि एग्जाम में कुछ थोड़ा सा टिप्स याद रखना पड़ेगा कि हम लोग motion, ये जो object टॉपिक है ये इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। तो बच्चों आपके पास ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ पे आपको देखे कि इनिशियल velocity था, final velocity था, acceleration था, ठीक है, टाइम था, displacement था, ये पैरामीटर अगर कहीं अगर तीन चार वेरिएबल इन्वॉल्व है तो आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा यहाँ पे फॉर्मूला लग सकता है, ठीक है बच्चों। अब हम लोग क्या करें, अब पूरा टोटल जो हम लोग इस क्लास में जो पढ़े उसको हम लोग क्या करेंगे, ब्रीफिंग करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो पहला ब्रीफिंग हम लोग देखते हैं कैसा है। देखिए बच्चों हम लोग यहाँ पे पढ़े पहले डाउनवर्ड मूवमेंट, अपवर्ड मूवमेंट, ठीक है। अगर object हमारा अपवर्ड मूव कर रहा है, object हमारा अपवर्ड मूव कर रहा है और object हमारा डाउनवर्ड मूव कर रहा है, तो ये टॉपिक कंसीडर कर लेते हैं डाउनवर्ड, ठीक है, तो पहला देखते हैं बच्चों, यहाँ पे मान लेते हैं कि यहाँ पे अब जब डाउनवर्ड मूवमेंट होता है तो डाउनवर्ड मूवमेंट में हमारा जो इनिशियल velocity होता है वो हमारा क्या होता है, that is always equal to zero होता है। तो डाउनवर्ड मूवमेंट हमारा object क्या हो रहा है कि ऊपर से नीचे मूव कर रहा है ना, तो इस केस में इनिशियल velocity क्या होगा, जीरो होगा, और final velocity जो होगा that is greater than zero होगा। ओके, तो ये दो कंडीशन आपको याद रखना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हम लोग दो कंडीशन सीख लिए। और यहाँ पे जो acceleration ड्यू टू ग्रेविटी, जिसको acceleration ड्यू टू ग्रेविटी बोलेंगे, ये आपका पॉजिटिव होगा, ये आपका पॉजिटिव होगा। और जनरली कितना वैल्यू होता है, that is 9.8 metre per second square. तो ये आपका दूसरा वैल्यू हो गया। और तीसरा यहाँ पे जो displacement होगा वो displacement क्या होगा, दैट इज डाउनवर्ड होगा। displacement क्या होगा, दैट इज डाउनवर्ड होगा। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे अपवर्ड मोशन के बारे में। अपवर्ड मोशन में हम लोग यहाँ पे object हमारा नीचे था, नीचे से ऊपर मूव कर रही थी, यहाँ पे जो final velocity होगा that is equal to zero हो जाएगा और initial velocity होगा that is initial velocity u, u is greater than equal to zero होगा। ठीक है, और यहाँ पे जो acceleration होगा, acceleration हमारा नेगेटिव होगा, और जब acceleration हमारा नेगेटिव होता है तो इसको बोलते हैं हम लोग रिटार्डेशन। क्या बोलते हैं बच्चों, रिटार्डेशन। जैसे acceleration का फॉर्मूला क्या बनता है, acceleration इक्वल टू क्या होता है, that is rate of increase in velocity, rate of increase in velocity that is acceleration. और रिटार्डेशन क्या होता है, that is rate of decrease in velocity. और रेट का मतलब होता है टाइम, रेट का मतलब होता है time with respect to time. Means यहाँ पे अगर हम लोग change in velocity with respect to time बोलेंगे, और यहाँ पे भी वही बोलेंगे that is change in velocity with respect to time. ठीक है, और इस केस में हमारा पॉजिटिव हो जाएगा, इस केस में हमारा नेगेटिव हो जाता है। ठीक है, और यहाँ पे जो displacement हो रहा है वो क्या हो रहा है, अपवर्ड हो रहा है। displacement क्या हो रहा है, अपवर्ड हो रहा है। तो बच्चों आज के इस क्लास में हम लोग यही तीन टॉपिक पढ़े हैं कि what is the difference between upward, uh, displacement और upward movement and downward movement. ठीक है, तो बच्चों सेशन कैसा लगा आप प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। और बच्चों अगर सेशन आपको अच्छा लगता है तो प्लीज, अ, सेशन को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। थैंक यू बच्चों, फिलहाल इस सेशन में इतना ही है। Thank you and thank you very much for discussion.